अब इप्टा का अभियान जो चला था, 40s, 50s में, ये और आपकी अभी की प्रोड़ती दोनों किस तरह जुड़ती है? ये सवाल बहुत अच्छा है, इस माइने में कि इप्टा के काम में अब बहुत परिवर्तन हुआ है, जो सनुनी सो तैंतालिस से लेकर उननचास तक जिस तरह से इप्टा ने बंबई में काम किया, और दरसल बंबई इप्टा का काम ही लोगों ने जाना, जबकि ऐसा नहीं है पटना में भी काम हो रहा था, आगरा में खास तरह समाने, खुब काम हुआ है, लेकिन वो रिखांकित जो हुआ, वो बंबई इप्टा का, ओसन उनसठ आते आते, इप्टा का काम तो देश में राष्टी सतर पर बंद हो गया, सन उननी सो पचासी में बहुत सारी लोग आगरा कन्वेंशन में फिर से एक तरह से नया उभार आया, और उसी के प्रेड़ना सरूप 1986 में, हैदराबाद में इसका अधिवेशन हुआ, और उसमें फिर सारे स्टेट आये, और पता चला कि अलग अलग रूप में, असंगठित रूप में एप्टा की यूनिट्स पू जरंतरता आ गई है, लगातार राष्टी इस तरफ पर ये काम कर रहा है, बहुत सारे इसमें यूवा अब आ गए है, पहले जो आगरा कन्वेंशन पगरे हुआ था उसमें सारे बुजर्ग थे, लेकिन सांच्यासी में जे देखा कि पत्ना में भी बहुत सारे लोग हैं, हुआ है, अपेक्षाक्रत ही हुआ है, और इसलिए एक नई सोच भी आ गई है, पहले इप्टा जो था, उसको ये माना जाता था कि ये कम्मिनिस्ट पार्टी का एक अंग है, और उसका पूरा व्यावहार भी वैसा ही हुआ करता था, लेकिन अब इसमें वो बात नहीं है, ह हम जो सहज मानवी मूले हैं, जो शोशित पीड़ित की समस्याइं हैं, निश्चित रूप से आज भी उन्हीं का प्रतिनेद्वत और उन्हीं को प्रदर्शित करने के लिए नाटक और कला के सभी माधिनों पर काम करते हैं, लेकिन अब वो संकिर्णता नहीं है, पूरी व् करता है, और उसको कोई ऐसा बंधन नहीं लगेगा कि इस तरह से पुराने जमाने में एक पार्टी नियंत्रण सरी का हुआ करता था, अब वो बहुत व्यापा को खुला मंच है, जिसमें सब तरह के लोग आते हैं, बस यह है कि इस तरह के जो अपने मूल हैं, धर्म भाव गवा या शोशित पीड़ित का कि भलाई का या उनके शोशन मुक्ती के जो कारका में, यह मूल विचारधारा योदी आपकी है, तो आप इतना में सक्रियों हो सकते हैं, इसलिए भी अब वो संगठन बहुत व्यापक होता जाना है.